हेलो, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आज हम देखने वाले हैं इनकम टैक्स स्पोर्ट कोटा का जो है वैकेंसी निकला है। तो आप सभी देख लीजिए इस वीडियो में जो है लास्ट डेट कब है और अप्लाई करने का स्टार्टिंग डेट कब है और जो है पोस्ट आप देख सकते हैं एमटीएस और टैक्स, यहाँ पर जो है टैक्स असिस्टेंट और इधर जो है टैक्स इंस्पेक्टर का जो है, और इसमें जो है कोई एग्ज़ाम नहीं है और जो है कोई फ़ी लगने वाला नहीं है और ऑल इंडिया जॉब जो है टेंथ पास है। और उसके बाद जो है आप सभी देख लीजिए इस वीडियो में जो है सारा जानकारी डिटेल में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप इसमें देख सकते हैं इनकम टैक्स स्पोर्ट कोटा जो है रिक्वायरमेंट 2023 अप्लाई नाउ. तो आप जो है सारा डिटेल देख लीजिए। उसके बाद जो है नीचे चलते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं डिपार्टमेंट का नाम दिया गया है। आप देख सकते हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। उसके बाद जो है आपका पोस्ट नेम हो गया एमटीएस के पद पे है और उसके बाद जो है टैक्स असिस्टेंट और उसके बाद जो है टैक्स इंस्पेक्टर के पद पे जो है वैकेंसी खाली है। और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो है आर्टिकल टाइप जो है लेटेस्ट जॉब और उसके बाद जो है ये जो है ऑल इंडिया जॉब है और उसके बाद जो है इसमें कोई फ़ी नहीं लगने वाला और टोटल पोस्ट जो है 72 पोस्ट है। उसके बाद जो है सैलरी जो है अपने नोटिफिकेशन के हिसाब से आपको लास्ट में बता दिया जाएगा जो कितना सैलरी मिलेगा। और इसका जो है अप्लाई करने का जो है लास्ट डेट आपका छः दो दो हज़ार तेईस है, ठीक है। और इसका अप्लाई मोड है Online Apply आपको करना है। और उसके बाद जो है और जो है इसका Official website आप यहाँ पर देख सकते हैं, दिया गया है Official website. आप जो है इस वेबसाइट पे जाके जो है Online Apply कर सकते हैं, अन्यथा आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो आप देख लीजिए सबसे पहले इम्पोर्टेंट डेट, तो अप्लाई स्टार्टिंग डेट जो है बारह एक दो हज़ार तेईस से स्टार्टिंग हुआ है और इसका जो है आपका लास्ट डेट है आपका छः दो दो हज़ार तेईस। उसके बाद जो है आगे बढ़ते हैं और देख लीजिए। और जो है एप्लीकेशन फ़ी जो है जनरल या किसी भी कैटेगरी का जो है कोई फ़ी लगने वाला नहीं है या अदर कैटेगरी का भी जो है कोई फ़ी लगने वाला नहीं है। और पेमेंट मोड जब फ़ी ही नहीं है तो कोई भी पेमेंट करने का मोड नहीं है। और इसमें जो है एज लिमिट की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक चार दो हज़ार बाईस तक जो है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं एमटीएस के पद पे जो है अठारह से तीस साल दिया गया है। और उसके बाद जो है टैक्स असिस्टेंट एंड इंस्पेक्टर का जो है अठारह से सत्ताईस साल दिया गया है, ठीक है। और एज रिलैक्सेशन इसमें जो है अपने रूल के अनुसार जो है आपको कैटेगरी के अनुसार जो है मिलने वाला है।
और जो है उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मल्टीटास्किंग के लिए जो है आपका टेंथ पास होना चाहिए और जो है टैक्स असिस्टेंट के लिए जो है डिग्री फॉर फ्रॉम जो है आपका गवर्नमेंट कॉलेज से जो है इक्वावेलेंट होना चाहिए, ठीक है, किसी भी यूनिवर्सिटी से। और उसके बाद जो है डाटा एंट्री का जो है स्पीड यानी कि जो है आपका टाइपिंग का स्पीड जो है आठ हज़ार की डिप्रेशन पर आवर होना चाहिए। और उसके बाद जो है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकम टैक्स इंस्पेक्टर का जो है आप degree from government organisation university और जो है इक्वावेलेंट होना चाहिए। और आपकी सैलरी की बात करें तो आप जो है सैलरी देख लीजिए कितना रहने वाला है आप सभी। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्री रिजर्व पे बैंड स्केल जो है आपका 9300 से लेकर के जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं चौंतीस हज़ार आठ सौ रहेगा। और उसके बाद दिया गया है विथ ग्रेड पे जो है आपका फोर्टी सिक्स हंड्रेड होने वाला है। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जो है डिफरेंट डिफरेंट दिया गया है आपके कार्य के अनुसार जो है आपका सैलरी होने वाला है, ठीक है। यहाँ पर प्री रिजर्व पे बैंड स्केल जो है फिफ्टी टू हंड्रेड से लेकर के जो है ट्वेंटी ट्वेंटी टू हंड्रेड होने वाला है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर अठारह सौ रुपया लगने वाला है आप सभी का। तो आप सभी जो है इस क्षेत्र में अगर जाना चाहते हैं तो ज़रूर इस फॉर्म को जो है अप्लाई कीजिएगा और जो है अपने डेट अनुसार जो है सारा क्राइटेरिया को जो है फुलफिल कीजिएगा। और जो है आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, आप वहां से जो है डायरेक्ट फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो देख लीजिए फॉर्म जो है इस तरह से जो है आपका ओपन होगा। और उसके बाद जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं जो है फ़ोटो का दिया गया है, यहाँ पर चूज़ फाइल पर क्लिक करके जो है आपको फ़ोटो देना है। और उसके बाद जो है यहाँ पर सारा चीज़ जो है अपना नेम, यूज़र I यानी कि जो है बेसिक डिटेल मांगा जाता है, father's name, mother's name, occupation, Aadhaar number, date of birth. तो आप सभी जो है इस फॉर्म को जो है सही तरीके से जो है फिल करके जो है सारा यहाँ पर जो है क्वालिफिकेशन भी जो, जो भी सारा है सारा चीज़ जो है बेसिक डिटेल आपसे मांगा जाता है। तो आसानी से आप जो है इसको फिल फुलफिल करके जो है इसको जो है सबसे लास्ट में आने के बाद जो है आपको सिग्नेचर वगैरह करके जो है सबमिट कर देना है। तो चलिए वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।